बच्चो इस वर्ड को इंग्लिश में कैसे पढ़ेंगे हम सर इसे हम पढ़ेंगे पॉरिगन रॉंग इसको हम पढ़ते हैं पॉरिन जी साइलेंट पॉरिन रॉंग जी साइलेंट ओके और इसे कैसे पढ़ेंगे इसे पढ़ेंगे हम रेगन रॉंग ये भी रेगन नहीं है rain g silent here sir why is g silent in these words देखो guys जब भी g के बाद में n आता है तो g silent रहता है जैसे कि align campaign design sign अच्छा ऐसा होता है तो फिर तो हम इसे signal पढ़ेंगे नहीं इसको हम पढ़ेंगे signal g silent नहीं है that's an exception इसे signal पढ़ेंगे exception या that's an exception चलो signal exception है यह तो signify पढ़ा जाएगा नहीं signify नहीं signify जी यहां पर भी silent नहीं है that's another exception यह signify है exception English crazy